आज इकतीस अक्टूबर है और जैसे मैंने पिछले वीडियोस में ज़िक्र किया था कि इनकी कैप नाम के से जो मशरूम उग रही है तो उनकी प्रॉब्लम थी और साथ में वाइट प्लास्टर मोड था। तो उस वीडियो में जैसे मैंने बताया था कि हम दीवार में आगे जो होल बनाने वाले हैं थोड़े छोटे छोटे वो हमने किए हैं तो वो भी दिखाऊँगा और आज साथ में दिखाऊँगा कि जो मशरूम का जो माइसीलियम रन हुआ था तो जो सबसे पहले हमने शुरू किया था लगभग सोलह सत्रह अक्टूबर को तो उनको पन चौदह पंद्रह दिन हो गए हैं तो वो भी आपको दिखाऊँगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसा हमने किया था। तो जो होल बनाने थे वो बनाए हैं, कुछ एक बाई एक की बजाय थोड़ा बड़ा ही बना दिया तो इस तरह से इतना बड़ा किया है। तो अभी टेम्परेली काम किया है और इस तरह से ऊपर बोर्ड लगा दिया ताकि गत्ते को ऊपर रख सके। हमने अभी तो ये एक बार टेम्परेली काम किया है, बाद में जब टाइम मिलेगा या फिर ये सीज़न कंप्लीट हो जाएगा तो हम इसको बाद में कंप्लीट कर देंगे पूरी तरह से। और यहाँ पर मेटल की शीट लगा देंगे इसके, इसकी जगह पर, कार्डबोर्ड की जगह पर, और इसको सही कर देंगे। इस यहाँ पर ज़्यादा एक्स्ट्रा जो स्पेस बना है वो भी। अभी हमने बंद किया है तो कि क्योंकि रात हो गई है और मक्खी मच्छर कोई नया आ जाए अंदर से, तो कल बाकी काम भी करना रह गया थोड़ा सा। बाहर में हमें जो जाली है छोटी बारीक, ताकि उसमें मक्खी मच्छर ना आए अगर हम खोलें तो, तो वो भी लगानी है। और अभी रात है तो बाद में टेम्परेचर धीरे धीरे अब कम होना शुरू हो जाएगा। अभी टेम्परेचर है छब्बीस डिग्री, ज़्यादा है, लेकिन ये दिक्कत हो रही है पता नहीं कैसे। पूरे दिन भर तो तेईस डिग्री रहता है, लेकिन जब दोपहर के बाद तीन साढ़े तीन बजे का टाइम होता है तो तब से और शाम को आठ नौ बजे तक लगभग टेम्परेचर ज़्यादा रहता है, ये छब्बीस तक रहता है। बाद में रात को तो इक्कीस बाईस रहता है और बाद में दिन में जब सुबह से दोपहर तक तो उस तो उस टाइम में टेम्परेचर तेईस चौबीस तक आ जाता है। लेकिन दो तीन तीन बजे के बाद जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा हो जाता है। तो अभी इनका ये किया सॉल्यूशन, देखते हैं ताज़ा हवा दे दे देंगे शाम को डेली, तो उससे काम आसान हो जाना चाहिए। और ये जो माइसीलियम है सबसे मैंने पहले लगाया था, तो वो दिखा देता हूँ आपको इस तरह से। ये साइड में कुछ अच्छा हो रहा है सन। हमने बाहर Casing Soil भी बनानी शुरू कर दी है और हमने Casing Soil में थोड़े चेंजेस किए हैं। तो पहले हमने, मैंने बताया था कि हाफ हाफ यूज़ करेंगे, लेकिन उससे Casing कॉस्ट बहुत ज़्यादा ऐड हो जाती है। Casing Soil बनाने के लिए हम जितना जो कोकोपीट यूज़ कर रहे हैं तो उसका डबल हम जो सेलर की राख है वो यूज़ करेंगे। तो साइज़ के हिसाब से डबल कर रहे हैं सेलर की राख और उसमें दस परसेंट ऐड कर देंगे बाद में जिप्सम। तो इस तरह से हम Casing Soil बना रहे हैं। मैं आपको दिखा भी दूँगा। बाहर हमने तैयार किया है, हो सकता है हम एक दिन या दो दिन छोड़कर, और जो सबसे पहले हमने शुरू किया था तो उनमें Casing Soil Casing करना शुरू कर देंगे उनमें। सबसे पहले जो स्पॉनिंग की थी शुरू शुरू में सोलह सत्रह के आसपास, तो उनमें हम स्पॉनिंग कर, Casing करना शुरू कर देंगे। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर आपका कोई इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो या फिर कोई सजेशन देना हो तो ज़रूर लिखिए कमेंट में, और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको डेली आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।